A B P S news.
आगे बढ़ते हुए ABPS न्यूज़ की टीम ब्लॉक भगतपुर टांडा स्थित टाह मदन गांव पहुंची। लगभग छह हज़ार की आबादी वाली यह ग्राम पंचायत जिला मुख्यालय से छत्तीस किलोमीटर तो वहीं ब्लॉक से इस गांव की दूरी मात्र चौदह किलोमीटर ही है। वर्तमान समय में इस गांव की प्रधान फूल जहां है। चौबीस सौ की कुल वोटर संख्या वाला यह गांव बेहतर तरीके से विकास के रास्ते पर अग्रसर है। गांव में आने वाले सभी तरीके के लाभों, जिसमें विधवा पेंशन, वृद्धा पेंशन व विकलांग पेंशन आते हैं, इसके अंतर्गत ग्राम प्रधान द्वारा सभी पात्रों को पूरी तरीके से लाभ भी मुहैया कराया गया है। बात अगर शिक्षा की करें तो इस गांव में जूनियर व प्राथमिक पाठशालाओं के अंतर्गत लगभग एक सौ अस्सी बच्चे शिक्षा ग्रहण करते दिखाई दिए। वहीं ग्राम प्रधान प्रतिनिधि ने बताया कि गांव में उनके द्वारा पानी की आपूर्ति कराने के लिए लगभग चालीस हैंडपंप भी लगवाए गए हैं। साथ ही साथ बिजली की व्यवस्था दुरुस्त करने के लिए नब्बे बिजली के पोल व छह बिजली के ट्रांसफार्मर भी गांव में लगवाए गए हैं। उन्होंने बताया कि गांव में उनके द्वारा सी सी सड़कों का निर्माण कराया गया है। गाँव को शौचमुक्त बनाने के उद्देश्य से शौचालयों यानी कि इज्जत घरों का निर्माण करवाकर भी पात्रों को आवंटित किया जा चुका है। उन्होंने बताया कि उनके द्वारा गाँव में सोलर लाइटें भी लगवाई गई हैं, जिससे पथ प्रकाशन की व्यवस्था दुरुस्त हो सके। वहीं ABPS न्यूज टीम के माध्यम से केंद्र सरकार व राज्य सरकार से मांग की है कि जल्द से जल्द उनके गांव में फंड भिजवाएं, जिससे उनके गांव में होने वाली कमियों, जिस नाला ना होने की कमी, पंचायत घर, बारात घर, स्वास्थ्य केंद्र, शमशान घाट, इंटर कॉलेज, बाकी कमियों को भी दुरुस्त कराया जा सके।
ग्राम प्रधान पति टाह मदन, ब्लॉक भगतपुर टांडा, तहसील व जिला मुरादाबाद। और मेरा नाम रियाजुल हसन। मैं अधिकारियों से रिपोर्ट करता हूँ कि एक हमारे यहाँ स्वास्थ्य केंद्र था, वो जर्जर हो रहा है, उसमें एन एम नहीं बैठती हैं और कहीं बैठती हैं किसी के घर पर। और हमारे गांव में शमशान की भी ज़रूरत है, पंचायत घर की भी ज़रूरत है और साध्वी युवा घर जो होता है उसकी भी ज़रूरत है। और इंटर कॉलेज है, राजकीय इंटर कॉलेज यहाँ आसपास नहीं है, ब्लॉक भगतपुर में ही है। और मैं आशा करता हूँ अधिकारियों से ये हमारे यहाँ जो सुविधाएं नहीं हैं इनको कराने का कष्ट करें। और हमारी टाह मदन में रोड निकल रहा है, इस रोड पर पानी की व्यवस्था नहीं है, नाला बहुत ज़रूरी है।
नहीं तो पानी मतलब ये रोड पर जा रहा है तो वो रोड को ख़राब कर रहा है। और जैसे कि मतलब ये कुछ आदमियों ने शौचालय बनवाए बनाए बनाने के बाद में वहाँ कूड़ा वूड़ा मतलब ये डाल रखा है उनके आगे, और हमारे कहने पर भी मतलब ये उसकी कोई देखभाल नहीं है।
वहीं ग्रामीणों ने ABPS न्यूज़ टीम से बात करते हुए बताया कि वर्तमान प्रधान अपने तरफ से बेहतर विकास कार्य करा रहे हैं। उन्होंने बताया कि गांव में पानी की निकासी की व्यवस्था ठीक नहीं है, साथ ही साथ गांव में स्वास्थ्य सेवाएं भी बंद बस्ते में पड़ी नजर आती हैं।
प्रधान जी के सब काम बढ़िया हैं, कोई दिक्कत नहीं है, कहने सुनने की कोई बात नहीं है। वैसे मेरा नाम कृपाल सिंह है, मैं ग्राम टाह मदन में रहता हूँ।
नाम बता दो अपना नाम।
सही कर रहे हैं काम, काम धाम सही हो रहा है, सब देखभाल कर रहे हैं, आवास बनने हैं और तुम्हारे लैट्रिन बनने ही हैं, सब काम सही हो रहे हैं।